हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं हूं अमित ओझा और AIM HIGH TUTORIAL के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। बच्चों, मैंने पहले भी कहा था आपसे कि मैं आपके लिए इस चैनल पे मैथ्स, रीजनिंग और जीएस के वीडियोस लाऊंगा competitive एग्ज़ाम्स के लिए। तो जीएस के सीरीज़ में आज मैंने आपके लिए हिस्ट्री का वीडियो बनाना शुरू किया है। तो हम लोग पहले स्टार्ट करेंगे कि हिस्ट्री क्या है। बेसिक सा चीज़ है, आपको बहुत डीप पढ़ने की ज़रूरत नहीं है वनडे एग्ज़ाम्स के लिए, लेकिन मोटा मोटी समझ में आना चाहिए कि इतिहास कहते किसको है। तो हिस्ट्री जो है वो क्या है? हिस्ट्री बीते हुए कल का अध्ययन, मतलब जो पास्ट है, जो गुजर गया, उसका स्टडी हम लोग प्रेजेंट में करते हैं, उसको हम लोग कहते हैं इतिहास। तो अगर हम इंडियन हिस्ट्री की बात करें, जो कि जो हमारे competitive एग्जाम्स में पूछा जाता है, उसका सिलेबस है इंडियन हिस्ट्री, भारतीय इतिहास। तो इंडियन हिस्ट्री की बात करें तो भारतीय इतिहास को अध्ययन की सुविधा के अनुसार तीन भाग में बांटा गया है: प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल या प्री हिस्टोरिक एज उसको कहते हैं कि इतिहास का वह भाग या इतिहास का वह काल जो बिना किसी लिखित साक्ष्य के है या जिसके बारे में कोई लिखित साक्ष्य, लिटरेरी सोर्सेज उपलब्ध नहीं है, उसको हम लोग कहते हैं प्रागैतिहासिक काल। आद्य ऐतिहासिक काल इतिहास के उस काल को कहते हैं जिसमें लिखित साक्ष्य तो है लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सका है, जैसे सिंधु सभ्यता का काल। आ, सिंधु सभ्यता में लिखित साक्ष्य तो मिला है लेकिन उसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, इसलिए उसको आद्य ऐतिहासिक काल में रखते हैं। और ऐतिहासिक काल का मतलब वो कि इतिहास का वह काल जिसके समय में लिखित साक्ष्य भी मिला है जिस समय का, और उसको पढ़ा भी जा चुका है, तो इस काल को हम लोग ऐतिहासिक काल में रहते हैं, रखते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले क्या आता है? प्रागैतिहासिक काल। तो आज हम प्रागैतिहासिक काल का एक छोटा सा दर्शन करेंगे कि प्रागैतिहासिक काल है क्या। नॉर्मली प्रागैतिहासिक काल से संबंधित सवाल बहुत ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं, एक दो सवाल पूछे जाते हैं इससे। तो हम एक दो सवाल को ही टारगेट रख के उतना ही सा पोर्शन क्लियर करेंगे इसमें। तो सबसे पहले देखिए कि प्रागैतिहासिक काल या प्री हिस्टोरिक एज या स्टोन एज, इसको स्टोन एज भी कहते हैं क्योंकि इस पूरे काल में सिर्फ पत्थर मिला था। जो आज हम उपयोग करते हैं धातु या धातु के औजार, ये सब चीज़ें उस समय नहीं मिले थी। सिर्फ पत्थर था और पत्थर से ही औजार बनाते थे इंसान। इंसानों का जीवन बहुत कठिन था, तो इसलिए इसको स्टोन एज भी कहा जाता है। तो प्रागैतिहासिक काल हमारे भारतीय इतिहास की बात करें तो इतिहासकारों ने ये माना है कि भारतीय इतिहास, और भारतीय इतिहास मतलब भारतीय मानव का इतिहास, किसी और जीव का इतिहास नहीं, भारतीय मानव का इतिहास मोटे तौर पे हम लोग अध्ययन करते हैं ढाई लाख वर्ष पहले से वर्तमान समय तक का। तो भारतीय उपमहाद्वीप की बात करें तो प्रागैतिहासिक काल की शुरुआत ढाई लाख वर्ष पहले से मानी जाती है, लेकिन नवीन शोध के अनुसार अभी महाराष्ट्र में बोरी एक जगह है, वहाँ से चौदह लाख वर्ष पहले के मानव का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। लेकिन अगर हम मोटे तौर पे बात करें तो ढाई लाख वर्ष पहले से भारतीय इतिहास में मानव का इतिहास स्टार्ट हो जाता है। तो प्रागैतिहासिक काल को भी अध्ययन की सुविधा के अनुसार तीन भाग में बांटा गया है। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल पैलियोलिथिक एज। पूरा पाषाण का काल जो है वो ढाई लाख वर्ष पहले से एक लाख वर्ष पहले तक का माना जाता है। मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल का जो कालखंड है मेसोलिथिक एज का, वो 9000 बीसी से 4500 बीसी का माना जाता है। और नौ पाषाण काल का जो एज है वो 5500 बीसी से 3000 बीसी का माना जाता है। अब ये सोचिए कि ये इनका जो डिवीज़न किया गया है प्रागैतिहासिक काल का, प्रीहिस्टोरिक एज का, किस आधार पे किया गया है। तो बेसिकली ये पत्थर जो मिले थे, स्टोन जो मिला था, इस काल में जो स्टोन मिला, इस काल में भी मिला, लेकिन इस काल में कुछ नए स्टोन मिलने लगे। इस काल में जो औजार बनाए गए, इस काल में कुछ नए औजार बनाए जाने लगे। तो स्टोन की क्वालिटी, स्टोन का प्रकार और जो औजार बनाए गए उनकी क्वालिटी और उनके प्रकार के आधार पर इसका डिवीज़न किया गया है। आगे चल के पूरा पाषाण काल को भी अध्ययन की सुविधा के अनुसार तीन भाग में बांट दिया गया। निम्न पुरापाषाण काल, लोअर पैलियोलिथिक एज, इसका कालखंड माना गया है ढाई लाख वर्ष पहले से एक लाख वर्ष पहले तक का। फिर मध्य पुरापाषाण काल, मिडिल पैलियोलिथिक एज, इसका कालखंड माना गया एक लाख बीसी से चालीस हज़ार बीसी का। उच्च पुरापाषाण काल, अपर पैलियोलिथिक एज, इसका कालखंड माना गया चालीस हज़ार बीसी से दस हज़ार बीसी का। अब एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि ये जो डॉट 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 छोड़ा हुआ है, ये क्यों किया है मैंने? डॉट छोड़ने का मतलब ये है कि अचानक से कोई भी काल समाप्त नहीं हो जाता। जैसे अगर कहीं पूरा पाषाण काल या पैलियोलिथिक एज चल रहा है तो ऐसा नहीं कि तुरंत उस वो समाप्त हो गया, ख़त्म हो गया और मध्य पाषाण काल स्टार्ट हो गया या मिडिल पैलियोलिथिक एज स्टार्ट हो गया। इस डॉट का मतलब ये है कि इसके कुछ पहले से स्टार्ट हुआ है और इसके कुछ बाद तक चलता रहा है। मध्य पाषाण काल या मेसोलिथिक एज 9000 बीसी के पहले से स्टार्ट हो गया है कहीं कहीं और 4500 बीसी के आगे तक चला गया है। नवपाषाण काल 5500 बीसी से पहले चला गया, से स्टार्ट हुआ है और 3000 बीसी के आगे भी जा सकता है, इसलिए ये डॉट छोड़ा गया है। तो मोटा मोटी प्रागैतिहासिक काल का प्रीहिस्टोरिक एज का डिवीज़न ये है।
दूसरा ये है कि अब सवाल क्या, सवाल तो ये पूछा नहीं जाएगा, तो ये चीज़ें मैंने सिर्फ आपके समझने के लिए रखी है कि एक बेसिक आपके दिमाग में क्रोनोलॉजी बन जाए कि जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उस क्रोनोलॉजी में हिस्ट्री पढ़ेंगे तो ज़्यादा दिमाग में जाएगा और क्लियर होगा। अदरवाइज़ हम सिर्फ उठा के रटना स्टार्ट करेंगे तो रट तो लेंगे आप, लेकिन बहुत ज़्यादा टिकाऊ नहीं होता, वो फिर आप भूल भी जाएंगे। जितनी तेज़ी से आप रटेंगे उतनी तेज़ी से भूलेंगे भी। तो हम कोशिश ये करेंगे कि हिस्ट्री पढ़ने के लिए एक दिमाग में क्रोनोलॉजी बनाएं और उसके अनुसार हिस्ट्री पढ़ते चले जाएं, तो इतना इजी और आसान लगेगा आपको और इतना अच्छे से याद रहेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। अब इस प्रागैतिहासिक काल में, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल में आपको पढ़ना है कुछ साइट। वो साइट मैं आपके सामने धीरे-धीरे लेकर आऊँगा, अभी फ़िलहाल नहीं, पहले आप उसको समझिए। मैं उन साइट को लेके आऊँगा और उन्हीं साइट से सवाल पूछे जाते हैं, स्थल से सवाल पूछे जाते हैं, जो बेसिक फैक्ट्स हैं वो फैक्ट मैं आपको दूंगा, तुरंत दूंगा, जल्दी। तब तक आप थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, मैं आपके सामने उन फैक्ट्स के साथ उपलब्ध होने वाला हूँ फिर से। तब तक के लिए आप इनको देखिए और समझिए।